हेलो स्टूडेंट्स, तो अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे और टाइप्स ऑफ सेट तो हम लोगों ने काफी सारे देख लिए थे। इस वीडियो में हम लोग सबसेट के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे जिस टॉपिक का नाम है इंटरवल्स। जी हाँ, अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंटरवल्स को हम लोग यहाँ पर समझेंगे। अब क्या इंटरवल्स होते हैं, उनके सिंबल्स क्या होते हैं, सिंबल्स को कैसे समझना है, ब्रैकेट की सेंस का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक्चुअल में मैं कहूँ तो हम लोग यहाँ पर बात करेंगे सेंस ऑफ ब्रैकेट को समझने के लिए थोड़ा सा स्ट्रगल करना होगा, और वो थोड़ा सा स्ट्रगल मैं आपको एक ज़रा सा स्ट्रगल बना दूंगा। आप लोगों को बस थोड़ी देर के लिए तसल्ली से बैठना है और समझना है कि एक्चुअल में ये इंटरवल क्या होते हैं, इन इंटरवल्स को समझना कैसे होता है। आइए जरा हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करते हैं। सबसे पहली बात, ये सिंबल जरा देखिएगा यहाँ पर, ये जो सिंबल है, सिंबल्स का होना और इंटरवल्स का होना, मैं आप लोगों को यहाँ पर बस बता देता हूँ। ब्रैकेट सेंस, ब्रैकेट सेंस अगर आपको समझ में आ गई तो आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। ये सारी बातें, ये जो सारी टर्म्स हैं, ये सारी चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। सबसे पहली बात, सिंबल्स में एक दो सिंबल्स हैं जो आपको बताने होंगे। जैसे कि सबसे पहला सिंबल जो है आप लोगों को मैं बता देता हूँ, यहाँ पर जरा देखिएगा, मैंने कई जगहों पर इस चीज़ का यूज भी किया। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा फोर इज ग्रेटर देन और इक्वल टू, अगर मैं यहाँ पर लिख दूं एक्स, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ वो नंबर जो चार हैं या फिर चार से बड़े हैं, वो सारे नंबर इसमें आ गए, वो सारे नंबर जो हैं वो इसमें आ चुके हैं। अब जो चार हैं या फिर चार से जो बड़े नंबर्स हैं, चार हैं जो या चार से बड़े नंबर्स हैं, अगर मैंने ऐसा लिख दिया, अगर मैं कभी ऐसा लिखता हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा, अगर मैं कभी ऐसा लिखता हूं कि, अ, टू से, टू से बड़े नंबर्स, तो इसका मतलब तीन, फोर, ती-, अ, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, इस तरीके से ये सारे के सारे नंबर जो हैं वो चलते चले जाएंगे। लेकिन बच्चों मान लो कभी मैं अगर आपके सामने ऐसा लिख दूं तो आप इस बात को क्या कहेंगे, सही कहेंगे या गलत कहेंगे? जरा ध्यान से बताइएगा, पहले सोचिएगा, आप इस बात को सही बोलेंगे या गलत बोलेंगे? ये बात बिल्कुल करेक्ट है। अगर जब आप वीडियो को पॉज करके देखेंगे तो सोचने का टाइम मिल जाएगा आपको, लेकिन मैं आप लोगों को बता देता हूँ ये बात बिल्कुल सही है। कैसे? उन्होंने बोला है कि एस पाँच एक ऐसा नंबर है जो कि पाँच से बड़ा या पाँच से छोटा है। उन्होंने या लगाया है, या तो पाँच से बड़ा है या तो पाँच से छोटा, या तो पाँच के बराबर है। उन्होंने दोनों बातें बोली लेकिन उन्होंने या लगाया है, तो उन या में से कोई एक बात तो क्लियर हो रही है, तो इसका मतलब ये करेक्ट स्टेटमेंट है। अगर ये करेक्ट स्टेटमेंट नहीं होती तो ये साइन ही कभी नहीं बनता। क्यों नहीं बनता? क्योंकि फिर तो ये वैलिड साइन ही नहीं हुआ ना ये बताने के लिए, समझ रहे हो ना, फिर तो ये बताने के लिए वैलिड साइन ही नहीं हुआ। वे-, ये साइन तो एग्जिस्ट करता है क्योंकि मैंने कई जगहों पर लगाया है ये वाला साइन, ये वाला साइन मैंने कई जगहों पर लगाया, साइन एग्जिस्ट करता है। अब ये वाली बात एग्जिस्ट करती है नहीं करती, जैसे कभी अगर आपने ऐसा लिख दिया यहाँ पर ऐसा लिख, ये बात भी बिल्कुल सही है। अगर मैंने कभी ऐसा लिख दिया, दो जो है वो तीन से या तो छोटा है या तो बराबर है, ये बिल्कुल करेक्ट है। भाई छोटे वाली कंडीशन को तो मान रहा है ना, छोटे वाली कंडीशन को मान रहा है, तो इसका मतलब एक बात पक्की हो गई कि ये, ये तीन से जो है वो या तो छोटा हो सकता है या तो बड़ा या तो बराबर हो सकता है, तो एक कंडीशन मान रहा है तो ठीक है। अगर आपसे कोई लिख दे यहाँ पर, ये कह दे कि दो दो से बड़ा और सात से छोटा, अगर आपसे कोई ऐसा लिख दे तो इसका मतलब आप क्या समझेंगे, तीन आ गया यहाँ पर। अगर मैं नेचुरल नंबर्स की बात कर रहा हूँ, बस सिर्फ इंटीजर्स को उठा रहा हूँ, डेसिमल नंबर्स को मैं यहाँ पर नहीं पिक कर रहा हूँ, ठीक है ना, डेसिमल नंबर्स को मैं यहाँ पर नहीं पिक कर रहा हूँ, तो यहाँ पर तीन हो जाएगा, चार हो जाएगा, पांच हो जाएगा, ठीक है ना, यहाँ पर तीन हो जाएगा, चार हो जाएगा, पांच हो जाएगा, फिर उसके बाद छह भी आ जाएगा यहाँ पर। लेकिन वही मान लो अगर मैंने ऐसा कुछ कर दिया कि दो और फिर मैं इस तरीके से भी लिख दूं, अगर मैंने मान लो इस तरीके से भी लिख दिया, तब क्या हो जाएगा, तब आपको दो को भी इंक्लूड करना होगा, दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा, चार हो जाएगा, पांच हो जाएगा, छह हो जाएगा और सात भी हो जाएगा। इसी के साथ अगर मान लो मैंने कभी ऐसा लिख दिया कि दो ग्रेटर देन और एक्स और यहाँ पर आ गया सात, अब सात के बराबर तो नहीं है यहाँ पर, तो आप क्या बोलेंगे, दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा, चार हो जाएगा, पांच हो जाएगा, छह हो जाएगा। लेकिन अगर मान लो कभी ऐसा हो गया कि दो ग्रेटर ग्रेट इक्वल का साइन नहीं लगाया मैंने, ये नहीं है यहाँ पर, एक्स लेस देन और इक्वल टू सेवन हो जाए, तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, चार हो जाएगा, पांच हो जाएगा, छह हो जाएगा और सात हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इस चीज को लिख सकते हैं। क्या अब आप लोगों को ब्रैकेट, ये जो मैंने एरोज लगाए हैं, क्या इनका सेंस समझ में आ रहा है? जब इक्वल का बात होगी तो वहां पर इक्वल वाले को भी आपको लिखना है। अब आप में से बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर यहाँ पर तो आपने ये बोला कि बराबर भी हो सकता है और इक्वल भी हो, मतलब बराबर भी हो सकता है और बड़े, इन दोनों में से कोई एक बात। यहाँ पर तो आप ये बोल रहे हो कि छोटे वाले में आपने छोटे वाले लिए, यहाँ पर भी आप बराबर वाला क्यों ले रहे हो? मैं बोल रहा हूं कि x एक ऐसी वैल्यू है जो या तो दो के बराबर हो जाएगी या दो से बड़ी हो जाएगी, या तो सात की हो जाएगी या तो सात से छोटी हो जाएगी। X एक ऐसी वैल्यू है, तो कौन सी वैल्यू होगी? वो दो भी हो सकती है, तीन भी हो सकती है, चार भी हो सकती है, पांच भी हो सकती है, छह भी हो सकती है, सात भी हो सकती है। अब इन नंबर्स को उठा करके यहाँ पे x की जगह पे पुट करके देखो, कंडीशन को सेटिस्फाई कर जाएगा। अब दो उठाओगे तो दो के बराबर का दे रखा है, दे रखा है तो काम चलेगा। दो आ, तीन उठाओगे तो तीन से बड़ा, दो से बड़ा दे रखा है, चलेगा। सात से छोटा भी दे रखा है। सात उठाओगे तो सात के बराबर दे रखा है, ये भी चलेगा। तो इसका मतलब यहाँ पर इन ब्रैकेट्स का ये जो सिंबल्स है इनका तो ये मतलब था। अब ब्रैकेट सेंस का मतलब क्या है, यहां तक तो बात समझ में आ गई। अब ब्रैकेट सेंस का क्या मतलब है, ब्रैकेट सेंस को अब मैं समझाता हूँ। ब्रैकेट सेंस होता है, हमारे पास कुछ तरीके के ब्रैकेट्स होते हैं, जैसे इसे हम लोग ओपन ब्रैकेट बोलते हैं, इसको हम लोग क्लोज ब्रैकेट बोलते हैं, और एक ये वाले ब्रैकेट भी होते हैं, ठीक है ना। इसे क्या बोलते हैं हम लोग, ओपन ब्रैकेट भी बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं हम लोग, क्लोज्ड ब्रैकेट बोलते हैं।
इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्क्रीट ब्रैकेट बोलते हैं, ठीक है ना। वैसे तो हम इसको क्या बोल देते हैं, करली ब्रैकेट भी बोल सकते हैं, लेकिन ये मैथमेटिकल लैंग्वेज में है डिस्क्रीट। मैथमेटिकल लैंग्वेज में इनको क्या बोला जाता है, इनको बोला जाता है कॉन्टिन्यूअस, कॉन्टिन्यूअस ब्रैकेट। अब मैं बता देता हूँ क्यों बोला जाता है इनको कॉन्टिन्यूअस ब्रैकेट, आपको समझाना होगा मुझे ये चीज़। जैसे कि अगर आपसे कभी कोई कहता है आपके पास ऐसा कुछ लिखा हुआ है दो और यहाँ पर सात लिखा है। अब दो और सात लिखे होने का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर दो और सात लिखे होने का मतलब ये हुआ कि आप दो से लेकर के सात तक जाइए, लेकिन दो और सात को इंक्लूड मत करना। एवरीवन, मैं रिपीट कर रहा हूं, दो और सात तक जाइए लेकिन दो और सात को रिपीट मत करना, यानी कि जो बाउंड्री पर लिखे हुए हैं वो इंक्लूड नहीं किए जाएंगे, ठीक है ना। यानी कि इनके बीच के सारे नंबर आ जाएंगे, तीन भी आ जाएगा, चार भी आ जाएगा, पांच भी आ जाएगा और छह भी आ जाएगा। यानी कि इसका मतलब क्या कुछ सर ऐसा भी वाला, ऐसा वाला ही हो गया क्या? हाँ, मैंने कहा बिल्कुल ऐसा वाला ही हो गया इसका मतलब। इसका मतलब तो सर, अ, यानी कि जब कभी भी इस तरीके के ब्रैकेट लगे होंगे तो जो बाउंड्री पे लिखा है उनको नहीं लिखना, तो इनके बीच में बीच वाले नंबर पॉइंट वाले क्यों नहीं लिख रहे हो? वो लिख सकते हैं अगर उन्होंने रियल नंबर्स बोल दिए या रैशनल नंबर बोल दिए, वो तब इंक्लूडेड है। अदरवाइज मैं यहाँ पर इंटीजर लेकर के इसलिए चल रहा हूं ताकि आपको एक सेंस समझ में आए कि यार अगर ऐसे ब्रैकेट लगे होते तो इनके अंदर अंदर के एलिमेंट्स की बात करते हैं बस वो। अगर मान लो कभी ऐसा लिखा होता, ऐसा लिखा होता तो क्या कहते हैं आप लोग? आप कहते हैं दो है, तीन है, चार है, पांच है, छह है और सात है बस। अब यहां पर इसका मतलब स्क्वायर ब्रैकेट में का मतलब क्या हो गया? स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब हो गया कि जो एंड में लिखे हुए हैं, जो बाहर की तरफ लिखे हुए हैं, उन्हें भी इंक्लूड करना है। अब बात को समझो, अगर यहां पर ओपन ब्रैकेट लग गया, ओपन ब्रैकेट का मतलब क्या होता है? ओपन ब्रैकेट का मतलब होता है जो नहीं लिखा वो लिखना है। क्लोज ब्रैकेट का मतलब होता है जो लिखा है वो तो लिखना ही लिखना है, जो नहीं लिखा है वो भी लिखना है। कंटिन्यूअस क्यों कहते हैं? क्योंकि सारे के सारे जो अंदर वाले भी एलिमेंट है वो कंटिन्यूअसली जुड़े हुए हैं एक दूसरे के साथ, इसलिए हम इसे कंटिन्यूअस बोल देते हैं। जो नहीं लिखा है वो भी लिखना होता है इसमें। तो इसमें और भी कॉम्बिनेशन बनते हैं, जैसे मान लीजिए अगर आपने टू सेवन लिख दिया यहाँ पर, तो टू सेवन लिखने का मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर दो इंक्लूड नहीं होगा लेकिन सेवन इंक्लूड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ओपन ब्रैकेट आ रहा है और यहाँ पर क्या आ रहा है, क्लोज ब्रैकेट। तो आप यहाँ पर क्या कह सकते हैं, यहाँ पर कह सकते हैं आप तीन चार पाँच छः और यहाँ पर कितना कह सकते हैं आप, सात कह सकते हैं। सिमिलरली आपके पास यहाँ पर दो आ गया और सात यहाँ आ गया, ओपन ब्रैकेट आ गया। तो आप क्या कह सकते हैं यहाँ पर, आप दो को इंक्लूड कर लीजिए, दो तीन चार पाँच छः आ गया यहाँ पर, बात खत्म हो गई। तो आप इस तरीके से इन सारी चीजों को मैनिपुलेट करके लिख सकते हैं। अब आप में से बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर फिर ये जो करली वाला था इसका मतलब क्या था, ये जो डिस्क्रीट था, इसका मतलब तो बच्चों आप जानते हो, अगर दो और सात लिख दिया इसका मतलब दो और सात ही लिखा हुआ है, यहां पर जो लिखा है सो लिखा है, कंटिन्यूअस नहीं है, डिस्क्रीट है, जो लिख गया सिर्फ वही आंसर है, इसमें बीच के आंसर बिल्कुल नहीं आएंगे। अब आप में से कोई ये भी सोच रहा होगा, मैं बता देता हूँ कोई क्या सोच रहा होगा, सर ऐसा कर लो ना, ऐसा कर लो। अब बताओ कैसा क्या आएगा। ये कोई भी सेंस क्रिएट नहीं करता क्योंकि ये एक अलग कैटेगरी है, ये कंटिन्यूस वाली कैटेगरी है और ये डिस्क्रीट वाली कैटेगरी है। और इसी तरीके से अगर आपने ऐसा भी लिख दिया कि दो यहाँ लिख दिया और सेवन और यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट लगा दिया, तो ये भी कोई किसी तरीके की सेंस को क्रिएट नहीं करता है। तो ये भी किसी तरीके की सेंस क्रिएट नहीं कर रहा, ये भी किसी तरीके की सेंस क्रिएट नहीं कर रहा। तो इसका मतलब तो ये हो गया कि सर इसका मतलब भी ये होगा ना फिर तो दो और ऐसे चला जाए चला जाए, यानी कि जो अभी आपने थोड़ी देर पहले समझाया था ये तो वही काम चल रहा है सर जी। मैंने बोला बिल्कुल सही बात बोली आपने, जो मैंने अभी अभी समझाया था आप लोगों को ये बिल्कुल वैसा ही हो रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ सर कि मुझे ये सिंबल भी समझ में आ गए, मुझको ये सिंबल भी समझ में आ गए अब तो कि सिंबल का मतलब क्या होता है, और मुझे ये भी समझ में आ गया कि भाई साहब यहाँ पर ये जो इंटरवल्स होते हैं, इन्हें इंटरवल्स, इन ब्रैकेट्स को आप इंटरवल्स भी कह सकते हैं, ये जो इंटरवल्स होते हैं ये क्या होते हैं, मुझे ये भी चीज क्लियर हो गई, ब्रैकेट सेंस भी क्लियर हो गई और सिंबल सेंस भी क्लियर हो गई। तो अब जब आप लोगों को ये सारी की सारी चीजें क्लियर हो चुकी हैं तो अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे और बात करेंगे सबसेट। जी हाँ, अब अच्छे से ढंग से देखेंगे कि एक्चुअल में सबसेट क्या होता है, क्या-क्या बातें हैं इसकी, किस-किस तरीके से हम लोग समझते हैं और बच्चे कहाँ इसमें अटकते हैं, हर एक चीज के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए जरा बात करते हैं सबसेट के बारे में।